हेलो गाइस, मैं M S Ali from Saran Bihar and you are watching Miracle Unique classes. मैं फिर से ले आया हूं आपके लिए एक बहुत ही छोटी वीडियो, और आज की इस छोटी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जगने और उठने की जो इंग्लिश होती है वो दो होती है, और जो इंग्लिश सबसे ज़्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं जगने के लिए वो गलत है। तो क्या गलत है मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा, ताकि वो गलती आपसे ना हो। आपको पता है कि मैं जो भी वीडियो लाता हूँ वैसी वीडियो लाता हूँ जो लोगों से कई दिनों से, कई महीनों से या कई वर्षों से जो गलतियाँ हो रही होती हैं, उन्हीं गलतियों का पर्दाफाश करने के लिए मैं अपने चैनल Miracle Unique classes पे आपके लिए बहुत सारी वीडियोस दिया करता हूँ। यानी चार तिहाई में एक तिहाई ऐसी वीडियो होती हैं जो लोगों की, जो लोगों की गलतियाँ पे बनाई जाती हैं, यानी जो बच्चों की, जो लोगों की, जो जाने अनजाने में गलतियाँ हो रही होती है, उन गलतियों को, अ, रिमूव कराने के लिए मैं वो वीडियोस बनाया करता हूँ। एक तिहाई ऐसी वीडियो होती है जो काफ़ी डिफरेंट होती है, एक तिहाई सिलेबस के अकॉर्डिंग होती है, और एक तिहाई ऐसी वीडियो होती है जो मेरी एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग होती है, जो कि किताबों में भी नहीं मिलता है देखने को। तो ये थी छोटी सी एक्स्ट्रा जानकारी आप सबों के लिए, जो लोग भी मेरे सब्सक्राइबर हो, व्यूवर्स हो, या जो लोग भी मुझे देख रहे हो, ये बात बताना मैं ज़रूरी समझा ताकि आप मुझे समझ पाएँ और मेरे चैनल को भी समझ पाएँ कि इस चैनल पर आपको किस प्रकार की वीडियोस मिलती हैं। तो आज का हमारा जो मुद्दा है, आज का हमारा जो लेसन है वो ये है कि जगने के लिए यानी उठने के लिए दो इंग्लिश बहुत ही ज़्यादा फेमस है। एक है get up, G E T get, U P up, get up, और दूसरा है Wake up। लेकिन क्या आप जानते हो कि Get up से कहीं ज़्यादा इम्फेटिक Wake up है? कब और कैसे, चलो जानते हैं। सबसे पहले कहीं भी आप उठना या जगना देखते हो तो आपको सिचुएशन देखनी पड़ेगी। अगर सिचुएशन हो रात में सोने के बाद सुबह में जगना, अगर ऐसी सिचुएशन हो, अगर ऐसा सेंटेंस हो, आपको पढ़ने के बाद, रीड आउट करने के बाद ऐसा लगे कि भाई ये तो जगने की बात हो रही है, यानी सोकर जगने की बात हुई है और वो भी खासकर सुबह में, तो वो सिचुएशन हमारी Wake up होती है। अगर हम दिन में भी दो चार घंटे की नींद लेते हैं और जगते हैं तो वहाँ भी कहने का मतलब है Wake up कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन उतना बेटर नहीं। Wake up का एक ही उद्देश्य होता है, एक ही पर्पस होता है कि रात में पूरी गहरी नींद लेने के बाद सुबह में जब हम जगते हैं, उठते हैं, उसके लिए हमें Wake up का यूज़ करना चाहिए। W A K E wake, U P up. चलिए एक सेंटेंस लेते हैं। मैं सुबह छः बजे उठता हूँ। I wake up in the morning at six o'clock या I wake up at six o'clock in the morning, इस तरीके से आप बोलोगे। लेकिन आप तो कहोगे कि सर हमने तो इतने सारे सेंटेंसेस देखे हैं, इतनी सारी किताबों में हमने Wake up का यूज़ उतना नहीं देखा जितना कि Get up का। जैसे कि I get up early in the morning या I get up at six o'clock, five o'clock, four o'clock, इस तरीके के सेंटेंसेस हमने बहुत ज़्यादा देखे हैं। ठीक है, आपने देखे होंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ग्रामर के अकॉर्डिंग आप चलोगे, यानी ग्रामर को परफेक्ट टू परफेक्ट यानी करेक्ट टू करेक्ट अगर आप फॉलो करके चलोगे तो आपको ये इंग्लिश बहुत डिफ़िकल्ट लगेंगी। इसलिए क्योंकि इंग्लिश रूल के अकॉर्डिंग आप चलोगे तो इंग्लिश एक बहुत ही गंभीर सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट तो नहीं, इंग्लिश एक बहुत ही गंभीर भाषा है और थोड़ी बहुत आप सब्जेक्ट के रूप में भी इसे समझ सकते हो। इसलिए कहीं भी आपको सुबह जगने की बात हो, गहरी नींद रात में लेने के बाद अगर सुबह जगने जैसी सिचुएशन दिखानी हो तो आप गेटअप मत लगाना, है ना, परफेक्ट इंग्लिश ग्रामर के अकॉर्डिंग, बल्कि आपको लगाना होगा वेकअप। अब बात करते हैं गेटअप। तो गेटअप मेरा मतलब वो नहीं था कि गेटअप का प्रयोग आप नहीं करोगे, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो सिचुएशन है, जो एक कंडीशन है, उसको मैं आपको बता दूं कि क्यों। मैं आपको बता देता हूं कि गेटअप का मतलब उठना होता है, जगना भी होता है, लेकिन ख़ासकर इसका मतलब उठना होता है। और कभी भी जैसे कुर्सी पर बैठे हो, सोए हो या ना सोए हो, है ना, मैंने बोला कुर्सी से उठ जाओ, get up from the chair, है ना, कहीं भी कुछ ही किसी भी चीज़ पर बैठे हुए हो, है ना, और किसी ने बोला उठ जाओ, तो वो बंदा आपको गेटअप कह सकता है। और आप भी उठ रहे हो तो आप गेटअप का इस्तेमाल कर सकते हो, भले आप नींद से सोए हो या ना सोए हो, या सिर्फ बैठे हो या लेटे हो, जो कुछ भी हो, बस कहीं से किसी भी तरीके से उठना वो गेटअप होता है। लेकिन गहरी नींद लेकर के उठना, जगना, वो वेकअप होता है। और गेटअप का एक और मतलब होता है G E T get U P up, जिसकी बात मैं कर रहा हूँ, इसका मतलब पोशाक भी होता है। यानी लोग कहते हैं ना कि तुम्हारा गेटअप अच्छा नहीं है, जाओ अपना गेटअप बदल लो या अपना गेटअप ठीक कर लो, तो पोशाक के अर्थ में, पहनावे के अर्थ में भी गेटअप का इस्तेमाल किया जाता है। सो डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी, और अगर अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कर सकते हो, यानी आपसे जितना हो सकेगा उतना ही शेयर कीजिएगा, पाँच दस बीस जो भी आपको जितना उचित लगे, जितना अच्छा लगे। और मेरे चैनल Miracle Unique classes को आप सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। अभी तो मजबूरी बस मुझे जहाँ तहाँ वीडियो बनानी पड़ रही है। लॉकडाउन के बाद मैं आपके लिए और भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाऊंगा, है ना, बोर्ड के साथ, मार्कर के साथ, यानी रिटर्न के साथ। अभी तो मुझे सिर्फ ऑरली वीडियो बनानी पड़ रही है। सो डियर स्टूडेंट्स, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।